Hello everyone, I hope you all are doing well. हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपनी बीएनएस की सीरीज़ को। हम लोगों ने पिछले वीडियो में उसका इंट्रोडक्शन देखा था और चैप्टर वन से हम लोगों ने सेक्शन वन जो है वो कंप्लीट कर लिया था। ठीक है, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग जा करके देख सकते हैं। अब सेक्शन टू पर हम लोग आते हैं। सेक्शन टू में कुछ डेफिनेशंस दी हुई हैं। ठीक है, जैसे कि पहले डेफिनेशंस जनरल एक्सप्लेनेशंस वाले पार्ट में दे रखी थी, अब उससे हटा करके डेफिनेशंस का अलग से, जैसे और सारे एक्ट्स में डेफिनेशन का एक सेक्शन होता है और फिर उसके क्लॉजेस होते हैं, उस तरीके से अब हमारी आईपीसी में, हमारी नई आईपीसी में ये आप कहें तो बीएनएस में कर दिया है। ठीक है, सेक्शन टू डेफिनेशंस। सेक्शन टू में सबसे पहले लिखा है in this Sanhita unless the context otherwise appears. सबसे पहले एक्ट की डेफिनेशन बताई। क्या बताया? Act denotes as well a series of acts as a single act. देखो, आप लोगों को याद है हम लोगों ने पहले आईपीसी में सेक्शन कहाँ पढ़ा था? सेक्शन 33 में, जहां पर सिर्फ एक्ट नहीं था बल्कि ओमिशन को भी डिफाइन कर रखा था, है ना। सेक्शन 33 आईपीसी में हमें एक्ट भी बता रखा था और ओमिशन भी एक साथ ही बता रखा था। अब दोनों को अलग-अलग उसमें कर दिया और यहाँ पर क्योंकि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में है तो याद रखना में थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। ये कह रहा है कि एक्ट वही सेम चीज वही है, डेफिनेशन वही है, बता रहा है कि एक्ट एक ऐसी सीरीज ऑफ एक्ट को एज अ सिंगल एक्ट देखता है। जैसे कि मान लो कि आपने चाहे किसी को 50 झापड़ मारे हो या किसी को एक झापड़ मारा हो, ठीक है, वो सारी चीजें 50 अगर मारे हैं तो वो 50 ब्लोज भी एक ही सिंगल एक्ट की तरह जो है पनिशेबल होंगे, है ना। उन 50 ब्लोज के लिए उन्हें पचास पचास, अ, मतलब 50 ब्लोज के हिसाब से पनिशमेंट नहीं मिलेगी, बस उसने हर्ट कॉज किया किसी को, इस हिसाब से पनिशमेंट मिलेगी। इसलिए कहते हैं कि अगर सीरीज ऑफ एक्ट भी है तो हम उसे एक सिंगल एक्ट मानेंगे। ये सिंपल सी डेफिनेशन थी। फिर उसके बाद हमारे पास एनिमल की डेफिनेशन आती है। एनिमल की डेफिनेशन हमें बताती है कोई भी ऐसा लिविंग क्रिएचर ह्यूमन बीइंग के अलावा, ठीक है, कोई भी लिविंग क्रिएचर है but not and not a human being. अब एक नई डेफिनेशन ऐड करी गई है, चाइल्ड की डेफिनेशन। किसकी डेफिनेशन ऐड करी गई है? चाइल्ड की डेफिनेशन ऐड करी गई है। क्या कहती है ये डेफिनेशन? कहती है child means any person below the age of 18 years. तो वही चीज है, जो भी कोई भी, अ, बच्चा जो है वो अगर 18 साल से कम उम्र का है तो उसे हम चाइल्ड की डेफिनेशन में डालेंगे।
Then fourth हमारे पास क्या है? काउंटरफीट। काउंटरफीट की डेफिनेशन में कोई भी चेंज नहीं है, बस आपका सेक्शन नंबर चेंज है। पह-, पहले हम इसको 28 आईपीसी में पढ़ते थे, अब हम इसको सेक्शन 2 क्लॉज 4 बीएनएस में पढ़ते हैं। काउंटरफीट क्या है? A person is said to counterfeit who causes one thing to resemble other thing, intending by means of that resemblance to practice deception. इसको थोड़ा ध्यान से समझना क्योंकि ये कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है इससे मेंस में भी आपको लिखने के लिए काउंटरफीट क्या होता है, ठीक है। तो एक पर्सन है वो काउंटरफीट, मतलब ये कहा जाएगा कि उसने काउंटरफीट तब किया है जब वो किसी एक पर्टिकुलर चीज को, किसी एक पर्टिकुलर चीज को रिजेंबल करा रहा है उस किसी दूसरी चीज से, ठीक है, मतलब वो चीजें सिमिलर लग रही है और उसका इंटेंशन क्या है, मतलब वो ये रिजेम्बलेंस कर क्यों रहा है, ताकि वो डिसेप्शन प्रैक्टिस कर सके, ताकि वो डिसीट कर सके सामने वाले को, और knowing it to be likely that deception will thereby be practice. या तो उसका ये इंटेंशन है कि वो डिसेप्शन प्रैक्टिस करेगा, या उसे इस बात का नॉलेज है कि वो जो ये, अ, रिजेम्बलेंस कॉज कर रहा है, इस रिजेम्बलेंस से किसी कोई, मतलब इस रिजेम्बलेंस से डिसेप्शन प्रैक्टिस हो जाएगा। बेरा की मीनिंग समझ में आई। एक्सप्लेनेशन 1 कहता है it is not essential to counterfeiting that the imitation should be exact. ये एक पर्टिकुलर चीज है, ये एक पर्टिकुलर चीज है, ये मान लो, ये मान लो काउंटरफीट करी हुई है, जरूरी नहीं है कि एकदम ये इसके एग्जैक्ट हो, ये चीज नेसेसरी नहीं है। थोड़ा बहुत भी अगर आपने उसको सिमिलर करने की कोशिश की है, जैसे सेम और सिमिलर में डिफरेंस होता है, सेम का मतलब एकदम हूबहू कॉपी है, सिमिलर का क्या मतलब है कि बिल्कुल एग्जैक्ट तो नहीं है लेकिन लग उसी की तरह रहा है, है ना। तो वही चीज है यहाँ पर, सिमिलर होता है, हम ये, अ, मतलब ये चीज इमटेरियल हो जाती है, ये चीज जरूरी नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है काउंटरफीट को इन्वोक करने के लिए, काउंटरफीट के सेक्शन को इन्वोक करने के लिए ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं है कि एकदम सेम हो दोनों चीजें, जिस पे भी मतलब ज-, जिस भी चीज को काउंटरफीट किया गया है। एक्सप्लेनेशन 2 क्या कहता है, दे-, दोनों एक्सप्लेनेशंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और मेंस में भी आपको लिखने को आ जाता है, क्योंकि जब काउंटरफीट की डेफिनेशन लिखने को आएगी तो आपको दोनों एक्सप्लेनेशंस लिखने होंगे। When a person causes one thing to resemble other, another thing, जब कोई भी व्यक्ति ये कोशिश कर रहा है कि एक चीज को दूसरे चीज से रिजेंबल करा सके, and the resemblance is such that a person might be deceived thereby, और इस तरीके का रिजेम्बलेंस है कि सामने वाला पर्सन जो है वो डिसीव हो सकता है। It shall be presumed, तो ऐसा प्रिज्यूम कर लिया जाएगा, अभी इस लाइन को छोड़ दो, that the person so causing the one thing to resemble other thing intended by means of that resemblance to practice deception or knew it to be likely that deception would thereby be practiced.
फिर से एक बार अब थोड़ा सा सिंप्लीफाइड वे में समझते हैं। एक पर्सन जब ये कह रहा है कि वो रिजेंबल करेगा किसी, मतलब एक पर्सन ने अगर कोई ऐसी चीज बना दी है जो किसी दूसरी चीज को रिजेंबल कर रही है और उस रिजेंबल और वो ये जो रिजेम्बलेंस हुआ है इससे ऐसा हो सकता है कि सामने वाला पर्सन डिसीव हो जाए, उसको उसको वो डिसीट हो जाए, ठीक है। तो हम कहेंगे कि ये जो पर्सन है जिसने ये कॉज किया है रिजेम्बलेंस, इसका इंटेंशन था, ये ऐसा प्रिज्यूम कर लिया जाएगा कोर्ट के द्वारा, ऐसा प्रिज्यूम कर लिया जाएगा कोर्ट के द्वारा कि ये इसने रिजेम्बलेंस इसीलिए किया है ताकि ये डिसेप्शन प्रैक्टिस कर सके, या फिर इसे पता था, नॉलेज था इस बात का कि डिसेप्शन प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। या तो डिसेप्शन प्रैक्टिस करने के लिए ऐसा इंटेंशन था उसका, या फिर इसे पता था कि डिसेप्शन प्रैक्टिस हो जाएगा ये जो रिजेम्बलेंस कॉज कर रहा है, अनटिल कॉन्ट्ररी is proved. भाई हम सब जानते हैं कि अब तक आपने इंडियन एविडेंस एक्ट पढ़ा है, हम सबको पता है कि शैल प्रिज्यूम एक रिवर्टेबल प्रिजम्पशन होता है। तो जहां कहीं भी लिखा है शैल बी प्रिज्यूम्ड, तो इस लाइन की हमें जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। लिखी है हमारे बेयर एक्ट में हमको समझाने के लिए, बट हमें इस लाइन की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए क्योंकि हमें पता है कि shall presume is a rebuttable presumption. अगर सामने वाला व्यक्ति प्रूव कर दे रहा है, ठीक है, कि ऐसा कुछ भी नहीं है, रिजेम्बलेंस मैंने इस वजह से कॉज नहीं किया था कि मैं डिसेप्शन प्रैक्टिस कर पाऊं, तो फिर जो है वो चीज को कैंसिल कर दिया जाएगा कोर्ट के द्वारा, नहीं तो कोर्ट अपने उस पे तो शैल प्रिज्यूम करती है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम आते हैं अपनी नेक्स्ट डेफिनेशन पे। नेक्स्ट डेफिनेशन हमें बताती है टू क्लॉज फाइव में इसकी डेफिनेशन दे रखी है कोर्ट की। पहले क्या था? कोर्ट ऑफ जस्टिस, ठीक है, पहले क्या था? कोर्ट ऑफ जस्टिस था, और अब क्या है? सिर्फ और सिर्फ कोर्ट है, जस्टिस वर्ड इन्होंने हटा दिया है। ध्यान से हर एक चीज कंपेयर करके हमको पढ़नी है, अगर हम कंपेयर करके पढ़ेंगे तो हमें याद आसानी से होगा। पहले हमारे पास ये डेफिनेशन सेक्शन नंबर ट्वेंटी में थी, अब हमारे पास टू क्लॉज फाइव में। कोर्ट की डेफिनेशन है, court means a जज who is empowered by law to act judicially alone. Court क्या है? कोर्ट एक, कोर्ट का मतलब जज है जिनको एम्पावर कर रखा है कोई आ, ऐसा मतलब जुडिशियली, मतलब या तो देखो सिंगल बेंच होता है ना, अकेले वो जुडिशियली एक्ट कर रहे हैं तो, या फिर बॉडी ऑफ जजेस है, मतलब एक से ज्यादा अगर है तो, जो कि लॉ के लॉ के द्वारा एम्पावर्ड है judicially as a body act करने के लिए। When such जज और बॉडी ऑफ जजेस is acting judicially तो हम उसे कोर्ट कहते हैं। फिर से समझो, कोर्ट एक ऐसी जगह है जहां पर जज अपनी पावर्स को जुडिशियली एक्सरसाइज कर रहे हैं। अब वो अलोन भी हो सकता है और as a body of जजेस भी हो सकता है, ठीक है। बस इतनी सी बात कोर्ट ऑफ जस्टिस में हमें बताई गई है। पहले भी हमारे पास यही डेफिनेशन थी, अभी भी हमारे पास यही डेफिनेशन है।
टू क्लॉज सिक्स में हमें डेथ के बारे में बताया गया है। Death means the death of a human being unless the contrary appears from the context. वही सेम चीज है जो पहले हमारे पास डेथ की डेफिनेशन थी, वही डेफिनेशन हमारे पास अभी भी डेथ की है, जो ये कहता है कि मृत्यु हम कहेंगे उस इंसान, मतलब हम यहाँ पर इंसान की मृत्यु के बारे में बात कर रहे हैं, और अगर अनलेस अगर कुछ और कंटेक्स्ट में लिखा है तो उस कंटेक्स्ट के लिए हम उसको ही समझेंगे, वरना अगर कंटेक्स्ट में कुछ नहीं लिखा है पूरी बीएनएस में तो डेथ का मतलब यही होगा death of a human being, ठीक है। Dishonestly, dishonestly means doing anything with the intention of causing wrongful gain to one person or wrongful loss to another person. अब ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है, पहले भी ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट थी, कई बार डिसऑनेस्टी से जो है सवाल आया है, ठीक है। पहले हमारे पास ये डेफिनेशन कहाँ थी? ये डेफिनेशन सेक्शन 24 आईपीसी में थी। अब मैं हर, हर एक उसके आगे डेफिन वो आ, सेक्शन नंबर नहीं लिख रही हूँ आईपीसी का, इतना आप लोग खुद जो है देख सकते हैं। जो चीजें इंपॉर्टेंट हैं वो सिर्फ उसके आगे मैंने डेफिनेशंस लिखी हुई है। डिसऑनेस्टी का क्या मतलब है? डिसऑनेस्टी का मतलब है कि किसी पर्सन को कुछ, आपने कोई ऐसा एक्ट किया है जिससे किसी पर्सन को रॉन्गफुल गेन हुआ है और किसी पर्सन को रॉन्गफुल लॉस हुआ है। क्या कह रहा है? डिसऑनेस्टी का मतलब है कि आपने इस इंटेंशन से कोई एक्ट किया है जिससे एक पर्सन को रॉन्गफुल गेन हो रहा है और दूसरे पर्सन को रॉन्गफुल लॉस हो रहा है। जैसे मान लो कि मैं किसी अप, मैं अपने फ्रेंड के घर पे गई, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने उससे उसकी कोई मान लो कि बहुत एकदम प्रीमियम वॉच पड़ी हुई थी, मैंने वो वॉच उठाई और मैं लेकर के आ गई, ठीक है। उसे कुछ नहीं पता है इस बारे में, ठीक है। मैं जो है उस वॉच को लेकर के आ गई बगैर उसकी कंसेंट की। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं without consent of the person who is legally entitled. वो फ्रेंड मेरा या फ्रेंड मेरी जो है वो लीगली एंटाइटल्ड है उस पर्टिकुलर वॉच के लिए। अब मैंने उसके कंसेंट के बगैर, क्योंकि आप जब थेफ्ट देखो, थोड़ा सा कनेक्ट करो, जब हम थेफ्ट पढ़ते हैं, पढ़ते थे आईपीसी में 378 में, तो वहां पे डिसऑनेस्ट इंटेंशन का यूज होता था। क्या है ये डिसऑनेस्ट इंटेंशन, आप बताओ मुझे। तो डिसऑनेस्ट का मीनिंग हम कहाँ से समझेंगे? हम यहीं से तो ना समझेंगे। पहले हम सेक्शन 24 से समझते थे, अब हम सेक्शन 2 क्लॉज 7 से समझेंगे। डिसऑनेस्ट का मतलब ये है कि आप कोई ऐसा एक्ट कर रहे हो ऐसे इंटेंशन से जिससे सामने वाले को रॉन्गफुल गेन हो रहा है और दूसरे व्यक्ति को रॉन्गफुल लॉस हो रहा है। हम ये भी पढ़ते थे कि थेफ्ट तभी माना जाएगा, थेफ्ट को कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए विदाउट कंसेंट होना चाहिए। किसका? Without consent of the owner.
ठीक है, उसकी कंसेंट के बिना उसको कुछ भी नहीं पता, आप जो है लेकर के आ गए हो वहाँ से कोई भी सामान, तो उसे हम थेफ्ट कॉन्स्टिट्यूट, हम कहते थे कि थेफ्ट कमिट हुआ है। तो यहाँ पर भी वही सेम चीज है, मैं अगर अपने फ्रेंड की घड़ी उठा करके ले आई हूँ तो भाई वो पर्सन लीगली एंटाइटल्ड है, तो जो पर्सन लीगली एंटाइटल्ड है उसको रॉन्गफुल लॉस हो रहा है, और मैं लीगली एंटाइटल्ड नहीं हूँ तो मुझे रॉन्गफुल गेन हो रहा है। इसीलिए कहते हैं कि अब यहाँ पर रॉन्गफुल गेन का क्या मतलब है? रॉन्गफुल गेन का ये मतलब है कि आपने किसी ऐसे पर्सन को रॉन्गफुल गेन कॉज किया है जो लीगली एंटाइटल्ड है किसी पर्टिकुलर चीज के लिए, और रॉन्गफुल लॉस ऐसे पर्सन नहीं, सॉरी, जो लीगली एंटाइटल्ड नहीं है, जैसे मैं लीगली एंटाइटल्ड नहीं हूँ तो मुझे रॉन्गफुल गेन हुआ है, और सामने वाला पर्सन जो रॉन्ग, जो लीगली एंटाइटल्ड था, मेरा फ्रेंड लीगली एंटाइटल्ड था, उसे रॉन्गफुल लॉस हुआ है। ठीक है, ये समझ में आ गया रॉन्गफुल गेन और रॉन्गफुल लॉस। एक बार फिर से समझते हैं बहुत ही क्लियरली, इसके बाद ये वीडियो मैं एंड करूँगी। ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लो, अगर किसी ने आईपीसी नहीं भी पढ़ी है तो भी ये थोड़ा कॉन्सेप्ट समझ लो। हो सकता है कि जो कॉलेज वाले बच्चे हैं वो पहली बार जो है बीएनएस पढ़ रहे हो, ठीक है, तो समझ लो क्या होता है। डिसऑनेस्टी का मतलब ये है कि कोई भी ऐसा एक्ट किया जा रहा है ऐसे इंटेंशन से कि सामने वाले को रॉन्गफुल गेन हो रहा है, एक पर्सन को रॉन्गफुल गेन हो रहा है, दूसरे पर्सन को रॉन्गफुल लॉस हो रहा है। ठीक है, मैं इसे एक ऐसे समझा देती हूँ आपको। जैसे मान लो कि मैं ये हूँ, ठीक है, ये मेरा फ्रेंड है, ठीक है, ये मेरा फ्रेंड है जेड व्यक्ति, ये मेरा फ्रेंड है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि इसके घर पे एक बढ़िया सी वॉच पड़ी थी, मैं इसके घर पे गई और मैंने ये वॉच उठा करके मैं यहाँ पर ले आई अपने पास। तो मैं यहाँ से वॉच गायब कर दूँ, वो ठीक हो, होगा, ठीक है, मैंने यहाँ से वॉच हटा दी, वॉच इसकी जो थी वो मेरे पास आ गई। एरो मैं लगा सकती हूँ समझाने के लिए, इसकी जो वॉच थी वो अब मेरे पास आ गई। अब यहाँ पर रॉन्गफुल गेन और रॉन्गफुल लॉस किसे हो रहा है? रॉन्गफुल गेन मुझे हो रहा है। Can I write W G? मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ, ठीक है। रॉन्गफुल गेन मुझे हो रहा है, क्यों हो रहा है? Because I am not legally entitled, I am not legally entitled. किस चीज के लिए? इस घड़ी के लिए। मैं उस उठा करके ले आई हूँ डिसऑनेस्ट इंटेंशन से, ठीक है। रॉन्गफुल लॉस किसे हो रहा है? मेरे फ्रेंड को। तो हम कहेंगे इसे रॉन्गफुल लॉस हुआ है, क्यों? Because he is legally entitled, ठीक है, वो ओनर है उस पर्टिकुलर वॉच का और मैं उसके पास से लेकर के आ गई हूँ। अब I hope समझ में आ गया, ठीक है। अब इस रिप्रेजेंटेशन से समझ में आ गया होगा कि किसको रॉन्गफुल गेन हो रहा है, हम कब कहेंगे रॉन्गफुल गेन और हम कब कहेंगे रॉन्गफुल लॉस हो रहा है, ठीक है। बस इतनी सी ये बात थी हमारे पास डिसऑनेस्टली में समझने की। उम्मीद है कि ये समझ में आया होगा क्या हो रहा है कहाँ पर, ठीक है, रॉन्गफुल गेन कब हो रहा है, रॉन्गफुल लॉस कब हो रहा है।
तो अब आ, आ, आगे वाली जो डेफिनेशन है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। यहाँ तक कि देखो अब जो कुछ भी हो रहा है बीएनएस में, मैं जो कुछ भी आप लोगों को पढ़ा रही हूँ याद करते चलो, उसका रीज़न है क्योंकि आप लोग जानते हो आरजीएस की वैकेंसी आ आ चुकी है। मैंने आरजीएस वाला जो आप मतलब वीडियो बनाया था, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख सकते हो। वो उसमें भी मैंने आप लोगों को बताया कि पूरे पूरे चांसेस हैं कि आपका न्यू क्रिमिनल लॉज ही आने वाले हैं। मैं कोशिश करूँगी कि जल्दी से जल्दी हम लोग बीएनएसएस की भी सीरीज स्टार्ट करें। तब तक की जो है आप लोग बी एन एस एटलीस्ट याद करना शुरू कर दें, सेक्शन नंबर याद करना शुरू कर दें, ठीक है। थोड़ा थोड़ा अभी से याद करते चलोगे तो आगे एटलीस्ट एकदम से बर्डन नहीं पड़ेगा सेक्शंस याद करने का, क्योंकि देखो बहुत ज़्यादा अगर आप देखोगे तो टेक्स्ट में तो बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है, यानी कि कॉन्सेप्ट में बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है, है ना। बस जहाँ पर कोड लिखा था वहाँ संहिता लिखा हुआ है, कई कुछ चीज़ें चेंज हैं, बाकी नाइन्टी परसेंट चीज़ें सेम है। तो इसलिए आपको याद क्या करना है, याद जो चीज़ याद करने में दिक्कत होने वाली है वो सेक्शंस है, क्योंकि सेक्शंस हमारे पास मुंह जबानी रटे हुए हैं आईपीसी के, ठीक है। तो इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, बट ठीक है, बेयर विद it. अभी से शुरू करोगे तो आसानी से, अभी टाइम है एक दो महीने में आराम से याद हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है तो please let me know in the comment section. और अगर आप लोग किसी टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.